दोस्तो आस्मान में उड़ रहे एरोप्लेन की अवाज सुनते ही बजपन में हम सभी दोड़ कर बाहर आ जाते थे और तब तक प्लेन को देखते रहते थे जब तक वो हमारी आँखों के सामने से गायब ना हो जाए और एक आज का वक्त है जब एरोप्लेन से सफर करना बहु में उड़ जाते हैं या फिर यूँ कहें कि ये टेक आफ और लेंडिंग कैसे करते हैं तो दोस्तो अगर आप भी जानना चाहते हैं इन अनोखी सवालों के जवाब तो बने रहिए आज की इस वीडियो के आखिर तक चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो इन सब बा पहली बार पंचियों के जैसे पंक बना के उनने की कोशिश के थी और तभी उन्होंने एक ऐसा आर्टिफीशल डिवाइस बनाया जो की करीब 200 मीटर की उचाई तक उड़ा हाला कि उसकी कोई तस्विर नहीं है लेकिन 9 और 11 सदी में ग्लाइडर का अविशकार हुआ पर उ ऐसे अनिको परिक्षण होते गए दोस्तो एरो प्लेन को बनाने का श्रय सबसे पहले राइड ब्रदर्स को जाता है ये दोनों ही भाई थे जिनके नाम औरिविले और विलबर्ड है इन्होंने सन 1903 में अलग-अलग मशीन्स इंजन्स और पावर्स के साथ उड़ने वाला जो कि 1905 में उड़ने में सफल हुआ और ये पहली बार 39 मिनट तक 39 किलो मिटर हवा में उड़ते रहा दोस्तो अब ये तो हो गया इसका इतिहास अब हम आते हैं असली मुद्दे पे कि आखिर एरो प्लेन उड़ता कैसे है दोस्तो हवाई जाज कोई भी हो उसे उड़ाने क दो फेक्टर्स में होते हैं पहला होता है सक्सेस्फुल टेक ओफ और दूसरा होता है जीरो नेट फोर्स और सन 1903 में राइट ब्रदर्स ने जिन साइंटिफिक प्रिंसिपल्स का इस्तमाल किया था वो थे बरनॉलिस प्रिंसिपल और न्यूटन का थर्ड लॉफ दोस्तो आस्मान में उड़ने वाली कोई भी चीज पर चार तरह की फोर्स अपलाई होती है पहली है ग्रैविटी दूसरी है लिफ्ट फोर्स तीसरी है थ्रश्ट और चौती है ड्रैग फोर्स अब ये चारो फोर्स बैलन्स हो तभी एक प्लेन आस्मान में अच्छे से उड़ और जिस तरह बर्ड्स के उड़ने के लिए उनके विंग्स सबसे ज़्यादा जरूरी होते हैं उसी तरह एक सर्सेस्फुल फ्लाइट के लिए प्लेन्स के विंग्स का डिजाइन बहुत एहम होता है जाहतर प्लेन्स के विंग्स का उपर का सरफेस कर्व होता है जबकि नी अब दोस्तो ग्रैविटेशनल फोर्स जो कि प्लेन को जमीन की और खीशती है और ये लिफ्ट फोर्स ये दोनों एक दूसरे से बैलन्स होकर नेट फोर्स को जीरो कर देती है और इसी कारण हवा में प्लेन बैलन्स कर पाता है अब भाईयो एरो प्लेन हवा में बैलन्स तो ह लेकिन इससे आगे भढ़ाने के लिए एक proportion acceleration force की भी जरुरत पड़ती है, जिससे कि ये किसी direction में आगे की तरफ move कर सके, और इसके लिए aeroplane में ये बड़े बड़े turbo propellers लगाये जाते हैं, बंको की तरह नजर आने वाले propellers main engine से जुड़े होते हैं, इन्हें engine oil की मदद से start कि जाता है और thrust power generate की जाती है, और भायों मैं यहाँ पे आपको ये भी बता दूँ कि पहले जहां सभी planes में सिर्फ एकी तरह के turbo propellers engine हुआ करते थे, वहीं अब market में तीन तरह के engines मौजूद हैं, जिनका नाम है turbo jet, turbo crop और turbo fan, दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा turbo engine GE 9X, Boeing 777X मे लगाया किया है, turbo engine से generate होने वाली thrust power plane को take off और आस्मान में आगे move करने के लिए help करती है, लेकिन जब plane आगे की तरफ move होता है, तो इस पे सामने से हवा का दबाव पड़ता है, जिससे की drag force पैदा होती है, drag force plane को forward direction में move करने से रोखती है, इसलिए दोस्तों जालतर planes को 33,000 से 41,000 feet की उचाई पे उड़ाया जाता है, क्योंकि इतनी ऊपर हवा थोड़ी पतली होती है, जो कम drag force पैदा करती है, वहीं drag force के effect को कम करने के लिए plane का aerodynamic design भी बहुत काम आता है, दोस्तों modern aircraft के wings highly modified होते हैं और कई parts में बढ़ जाते हैं, और साथ ही wings के इन parts को जरूरत के ह जिसमें आसमान के मुकाबले ज्यादा thrust और lift force लगती है, और इसी वज़े से take off के वक्त wings के इन flab और sliders को नीचे की तरफ extend कर दिया जाता है, जिससे wings का surface area और curvature भढ़ जाता है, और ज्यादा हवा reflect होने लगती है, दरसल दोस्तों इससे होता ये है कि plane को take off के लिए पर take off कर पाता है, वहीं take off के बाद wings में लगे ये flaps और sliders दुबारस से fold हो जाते हैं, और इसकी अलावा plane को अलग-अलग दिशाओं में move करने के लिए alleron, elevator और rudder का इस्तमाल किया जाता है, दोस्तों पाइलेट, elevator का इस्तमाल slide के दोरान upward और downward direction में move करने के लिए करते हैं, जबकि plane को left और right direction में move करने के लिए जडर और allerons का इस्तमाल किया जाता है, और वहीं landing के वक्त spoilers का भी इस्तमाल किया जाता है, landing के वक्त spoilers की वज़े से ही drag force भढ़ जाता है, और lift force कम हो जाता है, जिससे कि plane नीचे की तरफ आने लगता है, और आखिर में plane की safe landing के लिए landing gear क भी बाहर निकाला जाता है, जो कि plane की high drag power को surface की friction से control करने में मदद करता है, और भाईयो इस तरह plane के take off से लेकर आसमान में उड़ने और फिर land करने तक का सफर पूरा होता है, अब दोस्तों आपने गौर किया होगा कि पहले की aeroplane की खिड़कियां square shape में होती थी, लेकिन ऐ 2050 में planes की window का shape square से round या फिर oval में कर दिया गया, अब दोस्तों आप ये जौनते हैं कि आखिर क्यों plane की खिड़कियां oval और round shape में होती है, दोस्तों पहले की समय में pilots जमीन पर बड़े बड़े पहाड़, landmarks और airlines को देखकर रास्ते का पता लगाते थे, लेकिन फिर जैसे जै GPS रहता है, वो signal यूज करता है, जिससे कि traffic flow, speed और आपकी destination की distance का पता लगता है, लेकिन भाईयो, aeroplanes में airways यानि की routes के road maps होते हैं, और aeroplane का GPS होता है, जो signal को use करता है, और हवा, मौसम और destination के distance को analyze करता है, और ये सारी information रहती है एक black box में, जिसमें सारा reference system data और radio navigation signal शामिल रहते हैं, जिससे जो aeroplanes होते हैं, वो airways यूज करके अपनी destination तक पहुंचते हैं, दोस्तो आपके घ्यान को भढ़ाने के लिए बता दू कि black box को aircraft navigation का brain बोला जाता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा important role play करता है, aeroplane को रास्ता दिखाने में, एक बार जब route decide हो जाता है, तो सारी information को flight management system यानि की FMS में भर दिया जाता है, अब जो FMS होते हैं, वो बहुत सारी signal यूज करते हैं, जिससे की aircraft की position maintain होती है, और aircraft अपनी destination तक पहुंचता है, और वो दो signals के नाम है, radio aids और global positioning system, जिसको हम GPS के नाम से भी जानते हैं, तो दोस्तो बस आज किस वीडियो मे देखने के लिए आपकी अपने चैनल Unknown Facts Hindi को सब्सक्राइब करके गंटे को दबा दो, अब चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद